Hello everyone, welcome to IFAS। अगर आप लोग IIT JAM 25 का एग्जाम देने जा रहे हो तो आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे कि ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो आप लोगों को बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप लोगों को IIT JAM 25 के एग्जाम में टॉप करना है, टॉप 100 में आना है, टॉप के IITs में जाना है, आईआईटी से एमएससी करना है, तो इन तीन गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि जो भी टॉपर रहा है डेफिनेटली वो ये तीन गलतियों को बिल्कुल भी नहीं करता है। तो चलिए आखिर वो कौन सी गलतियां हैं उस पर हम लोग एक बार डिस्कशन कर लेते हैं, ताकि अब आपके एग्जाम के लिए लगभग साढ़े तीन से चार महीने का समय बचा है, तो उन समय में आप लोग इन गलतियों को बिल्कुल ना करें, अपने आप को अच्छे से प्रिपेयर करें ताकि आप एग्जाम में अच्छा रैंक लाए। इस पर हम डिस्कस करते हैं। तो जैसे कि आप लोग इमेज में देख रहे हो एक स्टूडेंट है, उसे आईआईटी जाना है। आईआईटी का देखिए लोगों, यहाँ पर आपको एक मार्क दिखा रहा है कि भाई आईआईटी का रास्ता उस साइड है, लेकिन उसे लौटना पड़ा। क्यों लौटना पड़ा? क्योंकि उसने क्या किया, यही तीन गलतियां किया जो आप लोगों को नहीं करना है। क्योंकि आपको तो आईआईटी तक जाना है, आपको तो लौटना नहीं है। आपका सपना क्या है, आईआईटी में जाना और आईआईटी से एमएससी करना। तो और ये रहा आपके आईआईटीज़ का लोगो। तो हो सकता है यहाँ पर कोई आपकी फेवरेट आईआईटी हो सकता है, आपका आपका मन हो कि आईआईटी बॉम्बे में जाना है, आईआईटी कानपुर जाना है, दिल्ली जाना है, रुड़की जाना है, मद्रास जाना है। लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप लोगों को आने वाले साढ़े तीन चार महीने को अच्छे से यूटिलाइज करना और उनमें ये गलतियाँ बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ता हूँ, आखिर वो कौन सी गलतियां हैं जो आप लोगों को नहीं करना, उस पर हम लोग एक बार चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या देखा जाता है, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, उनके कॉन्सेप्ट जो होते हैं ना बहुत अच्छे से क्लियर नहीं होते हैं। उनको लग रहा होता है कि भाई उन्होंने पढ़ लिया है, बट पढ़ने के बाद वो अच्छे से क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं कर पा रहे हैं। इसमें ऐसा होता है कि आप लोग रिजल्ट पढ़ रहे हो, प्रॉपर्टी पढ़ रहे हो, थ्योरम पढ़ रहे हो, आप लोग उसे क्या कर रहे हो, याद करने की कोशिश कर रहे हो, बट उसे कैसे अप्लाई करना है उसके पीछे का कॉन्सेप्ट लॉजिक आपको नहीं समझ में आया है। तो ये गलती यहाँ से स्टूडेंट से होती है। मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की अगर बात करूँ तो बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा लगता है कि उन्होंने रिजल्ट पढ़ लिया, प्रॉपर्टी पढ़ लिया तो उनका काम हो जाएगा, क्वेश्चन वो आसानी से सॉल्व कर लेंगे, जबकि ऐसा नहीं होता है। उनके एप्लीकेशन को भी आपको सीखना होगा और वो क्वेश्चन कैसे सीखोगे, जब तक आप मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ना करें तब तक ये पॉसिबल ही नहीं है। और दूसरी गलती कौन सा होता है यहाँ पर स्टूडेंट के द्वारा जो किया जाता है, इनसफिशिएंट प्रैक्टिस। किसकी प्रैक्टिस? क्वेश्चंस की प्रैक्टिस। तो ऐसा देखा जाता है कि स्टूडेंट ना बहुत ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं करते, चलो मोटिवेट हो गए, दो चार क्वेश्चन कर लिए, फिर चार छः दिन तक उन्होंने क्वेश्चन की प्रैक्टिस ही नहीं की। तो अगर आप भी ये गलती कर रहे हैं, क्वेश्चन की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, तो आप लोगों के लिए आईआईटी जाना आसान नहीं होगा। आईआईटी जाने के रास्ते में जो कह सकते हैं कि रास्ते को आसान बनाए, उनमें से एक आपका है मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना। चाहे वो क्वेश्चन हो सकता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पीवाईक्यू ही हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, या आप कह सकते हो कि आपके टॉपिक वाइज क्वेश्चन जो हो जाएं, या आप कह सकते हो मॉक टेस्ट हो, टॉपिक वाइज टेस्ट हो, और उसके साथ साथ एग्जाम लेवल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आप IIT JAM एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो IIT JAM में जिस भी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाता है उस लेवल के क्वेश्चंस की आपको क्या करनी होगी, प्रैक्टिस करनी होगी। अगर आप मान लीजिए IIT JAM का लेवल फॉर एग्जांपल, जस्ट मैं इसे लेवल का सिंबल कह रहा हूँ, इतनी ऊंचाई पर IIT JAM का लेवल यहाँ पर है और आप इस लेवल के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं तो फिर आपको बिल्कुल भी फ़ायदा नहीं होगा। तो जो भी आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे IIT JAM लेवल क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, टॉपिक वाइज टेस्ट दीजिए, मॉक टेस्ट दीजिए और उसके साथ साथ previous year question paper solve करना बहुत ज़रूरी है। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस में बिल्कुल भी कमी नहीं करना है। बहुत सारे स्टूडेंट ये करते हैं कि थियरी पढ़ लेते हैं, उनको लगता है कि उनको सब आ रहा है, थियरी याद है, जब वो क्वेश्चन सॉल्व करने जाते हैं उनसे क्वेश्चन ही नहीं सॉल्व होते हैं। और मान लीजिए किसी किसी से क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं तो वहाँ पर टाइम ज़्यादा लग रहा है, उतने समय में वो सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं। तो ये भी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखना है। क्वेश्चन प्रैक्टिस तो करना ही है, उसके साथ साथ टाइम मैनेजमेंट पर भी ध्यान देना है कि ऐसा ना हो कि किसी एक क्वेश्चन को लेकर आप मतलब आपसे सॉल्व हो रहे हैं लेकिन हर एक क्वेश्चन एक एक घंटे में हो रहा है। तो वैसे तो आप एग्जाम में तीन घंटे में तीन क्वेश्चन सॉल्व करके आओगे, तो फिर क्या तीन क्वेश्चन से आप आईआईटी में पहुंचोगे? कभी नहीं पहुंचोगे। तो मतलब यहाँ पर आपका क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत मैटर करता है। कॉन्सेप्ट क्लियर होना, क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं, आगे बढ़ते हैं और तीसरे पॉइंट पर बात करते हैं कि रिवीजन आप लोग स्किप कर देते हैं। जब भी आप कोई कॉन्सेप्ट, रिजल्ट, प्रॉपर्टी पढ़ रहे हो, आपको लगता है कि आपको ध्यान में है, बट वो एक्चुअली ध्यान में नहीं होता है। तो आपको क्या करना है, डेली बेसिस पर रिवीजन करना है। रिवीजन को बिल्कुल हल्के में मत लीजिए। IIT JAM क्रैक करने के लिए जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनमें से रिवीजन भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। जैसे कि मैंने कहा क्वेश्चन प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसके साथ साथ जो कुछ आप लोगों ने पढ़ रखा है उसे समय समय पर रिवाइज करते रहना है। रिवीजन करना बहुत ज़रूरी है। तो डेली बेसिस पर आप रिवीजन करते रहिए। हो सकता है ना किसी टॉपिक को रिवाइज करने में पहले दिन आपको एक घंटा लगा, दूसरे दिन वही टॉपिक पंद्रह मिनट में रिवाइज होगा, तीसरे दिन वही सारे कंटेंट आपसे पाँच मिनट में रिवाइज हो जाएंगे। अगर आप डेली डेली बेसिस पर आप रिवीजन करेंगे तो आपका टाइम भी कम लगेगा और उसके साथ साथ तो जल्दी से आपको याद आ जाएंगे, जल्दी से आपसे रिवाइज हो जाएंगे। तो ये तीन ऐसी गलतियां हैं जो IIT JAM प्रिपरेशन वाले स्टूडेंट करते हैं और फिर वो आईआईटी से दूर हो जाते हैं, आईआईटी में नहीं पहुंच पाते हैं। अभी भी आप लोगों के पास समय है, आप लोगों को क्या करना है, इन गलतियों को बिल्कुल नहीं करना है। जो स्टूडेंट गलतियां कर रहे हैं अगर आप उसे नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आप लोग आईआईटी में पहुंच सकते हैं अगर ये सारी चीज़ें आप लोग फॉलो करते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि हमने यहाँ डिस्कस किया कि क्वेश्चन प्रैक्टिस एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है IIT JAM एग्जाम क्रैक करने के लिए। तो आप लोग सोचेंगे भाई क्वेश्चन प्रैक्टिस हम लोग कहाँ से करें, तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। IFAS के ऐप में हमने बहुत सारे क्वेश्चन टेस्ट के फॉर्मेट में topic wise test, mock test, previous year question paper ये सारा फ्री दे रखा है, तो आप सभी लोग वहाँ से ले सकते हैं। उसके साथ साथ रिकॉर्डेड लेक्चर है, रैंकर की स्ट्रेटजी है, टीचर हैंड आउट है, पेपर एनालिसिस है, कट ऑफ है, मतलब एग्जाम से रिलेटेड छोटी सी बड़ी सारी जानकारी आप लोगों को हमारे ऐप में फ्री मिल जाएगी। तो आप क्या करिए, प्ले स्टोर से IFAS का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, अपने आप को रजिस्टर करिएगा। रजिस्टर करते वक्त आपसे एग्जाम पूछा जाएगा तो आपको एग्जाम क्या सेलेक्ट करना, IIT JAM mathematics select करना है, ठीक है। तो चलिए आज के सेशन में इतना ही। फिर भी अगर आप लोगों के मन में कोई डाउट हो तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो थैंक यू सो मच।